हमेशा सुर्खियों में रहने वाले एल्विश यादव एक बार फिर सुर्खियों में आ गए हैं। यूट्यूबर maxtern उर्फ सागर ठाकुर के इल्जामों के बाद एल्विश यादव सामने आए हैं। शुक्रवार 8 मार्च से एल्विश यादव को maxtern के साथ मारपीट करने के लिए ट्रोल किया जा रहा है। maxtern ने भी उनके खिलाफ गुरुग्राम पुलिस थाने में एफआईआर दर्ज करवा दी है। अब एल्विश यादव दुनिया के सामने अपना पक्ष रखने आ गए हैं। एल्विश यादव ने कहा कि देश भर में उन्हें ट्रोल किया जा रहा है, लोग उनके खिलाफ हो गए हैं। एक तरफ की बातें सुनकर उन्हें खरी खरी सुनाई जा रही है, लेकिन अब उनकी बात भी सुनी जानी चाहिए। अपनी साइड का पूरा मामला वो बताएंगे। वीडियो के जरिए क्या कहते हैं एल्विश यादव, आइए आपको सुनाते हैं।
राम राम भाई सभी लोगों को। एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, एक नहीं बल्कि कई वीडियोस, और काफ़ी इंटरनेट पे जो माहौल चल रहा है, काफ़ी नेगेटिविटी चल रही है, उसके रिलेटेड ये वीडियो है अपनी। और बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं सामने उठ के। एक वीडियो आपने देखी होगी जिसमें मैं हाथ उठा रहा हूँ maxtern के ऊपर। एक वीडियो आपने देखी होगी maxtern जिसमें बोल रहा है कि एल्विश ने तो ये कर दिया मेरे साथ, बदमाश है, गुंडा है, इसके ऊपर ये होना चाहिए, मर्डर केस लगना चाहिए। और उसके बेसिस पे आप सभी लोगों ने मेरे को कल्प्रिट घोषित कर दिया और बदमाश घोषित कर दिया, गुंडा है, ट्रेंड चलवा दिया मेरे नाम के, अरेस्ट एल्विश यादव, ये तो ऐसा है वैसा है, पॉलिटिकल इसको सपोर्ट है। सारी चीज़ें ना एक एक करके हम लोग क्लियर करेंगे। और हमारी जो इंडियन ऑडियंस है उनको मैं बोलना चाहूँगा, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो, एक साइड की स्टोरी सुन के बहुत जल्दी बहुत जल्दी आप अपना फैसला सुना देते हो और एक साइड पकड़ लेते हो कि ओ एल्विश ने तो ये कर दिया, ओह maxtern के मार दिया, एल्विश तो बदमाश है, गलत आदमी है। उसके हिसाब से आप अपने डिसीजन लेते हो, चाहे अनफॉलो हो गया, चाहे कमेंट हो गया, गाली बकना हो गया, it's okay, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि एक साइड की स्टोरी आप लोगों ने सुनी।
वहीं अब एल्विश यादव कहते हैं, मैं चाहता हूं कि एक साइड की स्टोरी आपने सुनी, दूसरी साइड की स्टोरी भी आपको जानने का हक है और मुझे सुनाने का हक है। जो लोग हरकतें करके विक्टिम कार्ड खेल रहे हैं, जो, अ, ये लोग मेरे खिलाफ इकट्ठा होकर आवाज़ उठा रहे हैं, बहुत पुरानी आदत है, 2020 से झेल रहा हूं मैं। जो ये लेफ्ट लॉबी इकट्ठी हो जाती है और एल्विश यादव बताते हैं कि उनके बिग बॉस में होने के बाद भी किस तरह maxtern उनको पोक करता रहता था। वहीं यूट्यूबर maxtern क्या कहते हैं, आइए आपको सुनाते हैं।
हाय एवरीवन, तो मैंने आज ये तो देख लिया, अगर आपके पास पैसा हो तो आप एफआईआर भी बदल सकते हो और इस चीज़ को प्रूव करूंगा, पर उससे पहले लड़ाई किस बारे में हुई, क्यों हुई, हम इस बारे में बात नहीं करेंगे। मैं सीधा पॉइंट पे बढ़ता हूँ। एल्विश ने जो लोकेशन दी थी वो उसके घर की लोकेशन थी या फिर किसी के तो घर की लोकेशन थी, और मेरा इंस्टिंक्ट बोला कि मुझे उसे अपने लोकेशन में बुलाना चाहिए जो एक पब्लिक लोकेशन हो। अब मेरे को यही था भाई, जो भी गलतफहमी है डिबेट से सॉल्व करो। अगर आपको लगता है आप सही हो तो आप डिबेट करो, मेरे को लगता है मैं सही हूँ मैं डिबेट करूंगा। तो कुल मिला के शब्दों से ही जीतना था इस चीज़ को। और मैंने पूरी तैयारी की थी। मैंने वहाँ पे सोफ़ा वोफा सब लगाया था कि जब एल्विश भाई आएंगे तो वहाँ बगल में बैठेंगे, ये वो फलान ठिकाना।
लेकिन जैसे ही वो आए, एक तो अटैक करना शुरू कर दिया, ऊपर से बहुत सारे बंदों के साथ आए, ऊपर से ये भी नहीं था कि वन ऑन वन फाइट हो, उसके साथ उसके कुछ बंदे थे वो भी मदद कर रहे थे उसकी, इस तरीके से मदद कर रहे थे कि मैं कुछ कर ही नहीं पा रहा था, क्योंकि मेरे को दो तीन लोगों ने पकड़ लिया था अगल बगल से।
मीडिया से बातचीत में सागर ने बताया कि पिछले साल भर में एल्विश यादव के फैंस उनके पीछे पड़े हुए हैं। उन्होंने कहा, एल्विश यादव की सोच का पर्दाफाश करने के बाद से उनके फैंस मेरे पीछे पड़े हुए हैं, वो मुझे ट्रोल कर रहे हैं। ये पहली बार है जब मुझ पर सामने से शारीरिक हमला हुआ है, लेकिन मुझे कई बार ऑनलाइन धमकाया जा चुका है। सागर ठाकुर का कहना है कि उनके और एल्विश के बीच बातें तब बिगड़ी थी जब यूट्यूबर बिग बॉस ओटीटी का हिस्सा थे। सागर ने कहा, ये दुश्मनी बिग बॉस के टाइम से चल रही है, जब मैं अभिषेक मल्हान को सपोर्ट करना शुरू किया था। ये बात एल्विश यादव और उनके फैंस को अच्छी नहीं लगी। एल्विश यादव के चैलेंज के बाद मेरा मकसद उनसे मिलना था और लोगों को ये दिखाना था कि वो और उनके फॉलोअर्स कितने गलत हैं। सागर का कहना है कि इस पूरे वाक्य को उन्होंने रिकॉर्ड किया क्योंकि एल्विश यादव और उनके सभी साथी इसे रिकॉर्ड कर रहे थे। अगर वो इस वाक्य को एडिट कर देते हैं तो हमारे पास सबूत होगा। हरियाणा पुलिस इस पूरे मामले को प्राइवेट रखना चाहती थी। जब मैं एफआईआर दर्ज करवाने गया तो उन्होंने मुझसे भी यही दरख्वास्त की थी। तभी मैंने फैसला किया कि मैं पब्लिक को इस बारे में बताऊंगा। मेरा मेडिकल टेस्ट ठीक से नहीं हुआ। ऐसा लगता था कि वो लोग एल्विश यादव को बचा रहे हैं। एल्विश यादव को कुछ दिन पहले सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग में खेलता देखा गया था। यहाँ मुनव्वर फारूकी भी मौजूद थे। दोनों के बीच काफी वक्त से दुश्मनी भी चल रही थी, लेकिन मैच के बाद एल्विश और मुनव्वर फारूकी के साथ में पोज करते और गले मिलते देखा गया। दोनों का फोटो सोशल मीडिया पर वायरल भी हुआ, जिसके बाद एल्विश ट्रोलर्स के निशाने पर आ गए थे। मुनव्वर फारूकी के साथ एल्विश यादव की फोटोज उनके कुछ चाहने वालों और कुछ सोशल मीडिया यूजर्स को अच्छी नहीं लगी। सागर ठाकुर ने भी एल्विश यादव का मुनव्वर फारूकी के संग खींचा फोटो ट्वीट किया था। साथ ही उन्होंने एक वीडियो भी शेयर किया जिसमें एल्विश दुनिया को दोगला बता रहे हैं। सागर के पोस्ट पर एल्विश यादव ने जवाब दिया, भाई तू दिल्ली में रहता है, सोचा याद दिला दूं। इसके बाद सागर और एल्विश यादव के बीच सोशल मीडिया पर देखने दिखाने की बातें शुरू हुई। फिर व्हाट्सएप पर गर्मा गर्मी शुरू हुई और दोनों की मीटिंग फिक्स हुई। दोनों की मुलाकात गुरुग्राम में मॉल में हुई, जहां सागर के साथ एल्विश यादव और उनके साथियों ने मारपीट की। सागर का इल्जाम है कि एल्विश आठ दस गुंडों के साथ स्टोर में आए थे, सभी नशे में थे। यहाँ जहां सभी ने सागर ठाकुर को मारा। एल्विश ने उनकी रीढ़ की हड्डी तोड़ने की कोशिश की और जाते-जाते उन्हें जान से मारने की धमकी भी दी।